गुड मूनिंग 12th Standard आज हम Method 6 का Illustration 8 करने वाले हैं अलाकि मैंने कल जो वीडियो बेजा था उसमें Illustration 8 के Working कर ली थी Concept समझा दिया था ये वीडियो देखने से पहले आगे का वीडियो जरूर देख लेना उसमें Concept वग्यर पूरा समझा गया है मैं Illustration स्टार्ट कर रहा हूँ लेखा हुआ है पार्श्वी और आनेरियार पार्टनर Sharing Profit and Loss in 2 Ratio 1 मतलब इनका जो Profit and Loss है Old Ratio जिसे मैं कह सकूँ वो क्या है 2 Ratio 1 है 2 Ratio 1 इनका Profit and Loss दिखाया गया आगे बढ़ते हैं आगे लिखा हुआ है Balance Sheet of the Farm on 31st March 2016 दी गई है 1st April को नया पार्टनर इंटर हो रहा है हैंसी तो जो Balance Sheet बनाई जाएगी वो कब बनाई जाएगी 1st April 2016 1st April 2016 और bracket में हम दिखा देते है After the Admission of Hensi New Partner के Admission के बाग अब यहां पर Information दी गई है सबसे पहले चलो मैं Asset साइट से स्टार्ट कर रहा हूँ सबसे पहले दिखाई गई है Goodwill मैंने आपको पहले भी बताया है जब-जब Goodwill होगी जब-जब Goodwill होगी तो वो Balance Sheet के Goodwill Old Partner में Old Ratio में डिस्ट्रिब्यूट हो जाएगी जो Old Partner है उनके Old Ratio में उनको डिस्ट्रिब्यूट हो जाएगी तीन पार्टनर है पार्श्वी, आनेरी और हैंसी अब तो दो मैंने पहले दो पार्टनर दे तीसरा आया तो दो पार्टनर को अगर मैं Goodwill डिस्ट्रिब्यूट करना उनके Capital Account में डेविट पर वर्ड आ जाएगा Goodwill और 21,000 की Goodwill है 21,000 को वो तू रेशो बन में अगर डिस्ट्रिब्यूट करेंगे तो तू रेशो बन में फर्स्ट पार्टनर के डेविट पर आ रहा है 14,000 और सेकंड पार्टनर के डेविट पर आ रहा है 7,000 आगे पढ़ते हैं बिल्डिंग कोई एग्जस में नहीं है ऐस इपिस बैलन शीट में दिखा दो बिल्डिंग 1,40,000 बिल्डिंग 1,40,000 कोई एग्जस में नहीं है तो सीधे आउटर कॉलम में दिखा सकते हो बिल्डिंग के बाद फर्णीचर दिखा गया 28,000 उसमें भी कोई एग्जस में नहीं है सीधे उसको भी आउटर कॉलम में दिखा सकते हो फर्णीचर 28,000 नेक्स तम देखे furniture के बाद आपको दिखा गया stock 18,200 stock 18,200 उसमें भी कोई adjustment नहीं है तो हमने उसको भी same दिखा दिया stock 18,200 आगे पढ़ते है stock के बाद data दिखाए गया 16,800 उसमें भी कोई adjustment नहीं है data 16,800 सीधे मैंने outer column में दिखा दिये next हम बढ़ते है cash पढ़ी है 56,000 तो मैंने cash का account को बना है तो cash के account में debit में मैं डाल देता हूँ to balance brought down to balance brought down और amount है 56,000 यह 56,000 मैंने दिखा दिये आगे बढ़ते है राइट liability side capital दिखाए गया है पार्षवी की 91,000 तो capital के लिए हमारा capital account है by balance brought down by balance brought down पार्षवी की 91,000 है और आनेरी की 84,000 capital है उसके बाद capital reserve 14,700 मैंने आपको कहा था कोई भी reserve पढ़ी होगी जैसे के general reserve है capital reserve है partner में all ratio में बाट देते है capital reserve है हमारे पास capital reserve आप चेहत कर लो कितनी है 14,700 14,700 को हम बाट देंगे two ratio one में तो first partner के नाम पे आएंगे 9,800 second का 4900 दोनों partner को old ratio में बाटा जाता है next आपका आया है workman saving account saving account कभी भी distribute नहीं होता है वो as it is आपका आ जाएगा workman saving account liability side में as it is आ जाएगा workman saving account क्योंकि कभी भी यह distribute नहीं होता है as it is जितना होता है workers compensation होता हो अलग बात है यह saving account है saving account हमारी liability होती है as it is 7000 liability में दिखा दिया कोई भी फरक नहीं पड़ेगा same फिर है workers profit sharing fund it is also liability workers profit sharing fund यह भी liability है तो workers profit sharing fund आप जितना हो सकते full form यूज करना मेरे पास space वगरे का problem है तो में short form कर लेता हूँ बाके आप पूरे का पूरा दिखाना जो 8400 है यह 8400 मैंने दिखा दिया next लिखा हूँ है 10% loan from bank इस पर एक adjustment है तो मैं loan from bank इसको inner column में रख देता loan from bank इसको मैंने inner column में रखा amount जो है वो 35,000 और percentage भी दिखाए गई है 10% loan तो maybe नीचे ऐसा होगा कि इसका क्या करना आप interest count करना interest किये कि adjustment आपको नीचे अलग से दी जाएगी अब next दिखाया गया creditor जो creditor है 39,900 पर उसमे भी कोई adjustment नहीं है मैंने as it is creditor दिखा लिए 39,900 हमने direct दिखाया उपर नीचे कहीं भी लिख सकते हो liability site पे आने चाहिए अब हम आ जाएंगे adjustment खास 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 adjustment ज्यांग से देखना 1st April 2016 दे admitted Hensi as a new partner Hensi को नए partner के तोर पर admit करना है new profit sharing ratio kept 3 ratio 4 ratio 2 नया profit sharing ratio हो गया 3 ratio 4 ratio 2 तो कल का वीडियो याद करना आपको याद होगा कल मैंने एक short रीडियो बना के कुछ working समझाई थी आपको उसमें ऐसा दिखाया था कि new ratio है old ratio है sacrificing ratio डूंडो जो goodwill के time में काम आएगा कल की थोर इसी working side में मैंने आकी हुई है पार्षवी का sacrificing ratio था 3 ratio 9 आनेरी का minus 1 by 9 आया था that means आनेरी को gain हुआ था पार्षवी ने sacrifice किया no doubt उसको goodwill मिलनी चाहिए बड़ आनेरी को क्या हुआ है gain हुआ है आनेरी को gain हुआ है आएंगे वहाँ पर देखेंगे फिलाल इस adjustment का फिलाल कोई काम नहीं ratio है working के लिए काम आएगा फिर लिखा हुआ है hansi bring 40,000 as capital नई partner है capital 40,000 लेके आई है तो उसके capital में दिखा देंगे buy cash और ये 40,000 capital के आगे hansi के account में साथ-साथ हमारे पास cash भी आई है तो यहाँ पर मैं cash में दिखा दूँगा किसकी capital आ रही है hansi's capital ये hansi की capital में 40,000 लुपीस आगे आगे बढ़ते हैं next देखो क्या लिखा हुआ है आगे हम बढ़ रहे है लिखा हुआ है पहली एक जस्मत अथाड है जस्मिन interest on bank loan is outstanding for one year bank loan का interest एक साल का outstanding है देखो ये bank loan कितना है 35,000 interest 10 person है एक साल का outstanding है liability बढ़ दे interest हमारी liability है 3500 रुपीस liability अगर बढ़ जाती है तो revaluation के debit पे दिखाते हो यहाँ पर आपका हो जाएगा 38,500 में हमेशा कहता हूँ एक जस्मिन के दो effect एक यहाँ दे दिया एक revaluation के debit में दिखा दिया interest on loan interest on loan आप check कर लो कितना interest आ रहा है 3500 रुपीस का interest है आगे बढ़ते है नेक्स देखो क्या लिखा हुआ है personal expenses of partially paid by firm is debited to profit and loss account 5600 मतलब personal expenses partially के थे किसके थे पार्श्वी के firm ने पे कि अब firm ने पे कि भे तो किसको करना था पार्श्वी को करना था एक तरह की drawing हो गई but firm में profit and loss ने लिखे तो ये खर्चा नहीं है हमने सोचा कि हमारा expenses होगा हमारा expense है बढ़ ये personally पार्श्वी का expenses है firm का expenses नहीं है तो firm ने तो debit में दिखा दिया है तो यहाँ पर हम दिखाएंगे partialis capital firm के लिए एक तरह का benefit हुआ benefit कैसे हुआ firm पहले हम ऐसा सोच रहे थे कि हमारा firm का करचा है और हमने profit and loss में दिखा दिया debit कर दिया अब उसको debit कर दिया है तो वापस क्या करेंगे हम firm को मतलब business को credit करेंगे तो यह हमारा profit बढ़ जाएगा तो पार्श्वी के कितने है 56 hundred यहाँ credit कर दिया और आपको दूसरा effect दिखा रहा है पार्श्वी के account में debit करने पड़ेंगे 56 hundred और word आ जाएगा revaluation रिवेलेशन क्यों आया उसका reason समझो खर्चा पार्श्वी का है पार्श्वी debit होनी चाहिए पर गलती से business debit हुआ है जो गलती से business debit हुआ मतब business का profit come हो गया तो वापस हम उसको बढ़ाने के लिए business को क्या कर रहा है credit कर रहा है next उसके बाद है reconstruction expenses paid by honorary 8400 actually reconstruction का business का खर्चा यह हम reconstruction कर रहे है reconstruction मतब नया partner जब आता है तो कुछ legal formalities होती है document बनाना पड़ता है अब अकील के पास जाना पड़ता है सारी formalities fully कर भी पड़ती है उसे कहते है reconstruction अब reconstruction में कुछ खर्चा आता है तो किसका खर्चा हुआ हो तो firm का खर्चा है firm को pay करना है बट वो किसने pay किया है honorary ने pay किया हुआ है फिलाल honorary ने pay किया हुआ है तो खर्चा firm का मतलब revaluation के debit में आएगा और honorary के credit में आ जाएगा अगर हम cash pay करते हैं तो यहां cash लिखते थे बढ़ यह honorary pay कर रही है amount कितना है 8400 तो honorary के credit में आ गया word हम क्या लिखने वाले है buy revaluation और revaluation के debit में आ जाएगा honorary capital क्योंकि अगर cash pay होई होते ही हमने firm से cash दिया होता तो cash में से पैसे जाए बढ़ यहां पर cash नहीं गया अनेरी ने अपने personal pocket से पैसे दिया होंगे तो उसको हमें क्या करना पड़ेगा credit करना पड़ेगा अब हम अपनी main point पे आ जाएगे अब देखो goodwill is valued 90,000 goodwill is valued 90,000 मतलब goodwill की value 90,000 है आपको कहीं भी ऐसा बताया है कि हैंसी goodwill के पैसे लेके आया नहीं बताया है that means हैंसी को पैसे तो लाने थे बढ़ वो लाया ही नहीं हमने आगे भी कहाई partner अगर पैसे कम लाता है या नहीं लाता है अगर कम लाता है या नहीं लाता है तो उस partner का capital account debit करते है और जिसको मिलने वाला उसे credit करते है तो सबसे पहले सोचो कितना लाना था हैंसी जो नया partner था उसका ratio इनका new ratio में दिखाया गया 3-4-2 जो new ratio में दिखाया गया है 3 ratio 4 ratio 2 तो नया partner का ratio क्या हुआ 2 by 9 तो उसको goodwill लानी चाहिए 20,000 उसको goodwill कितनी लानी चाहिए 20,000 और हम इस सम्मे एक और बात देख रहे है कि जो पुराना partner है आनेरी उसको भी gain हुआ है उसे gain हुआ उसने sacrifice नहीं किया तो आनेरी को भी goodwill गर से लानी पड़ेगी देनी पड़ेगी किसको देनी पड़ेगी पार्श्वी को मतलब पार्श्वी को कितनी goodwill देनी पड़ेगी 10,000 रुपे तो हैंसी भी देगा आनेरी भी देगी किसको पार्श्वी को 20,000 रुपए देने वाला है हैंसी 10,000 रुपए देने वाली है आनेरी 10,000 रुपए हैंसी देने वाला है और 10,000 रुपए कौन देने वाली है आनेरी देने वाली है तो 10,000 के सामने तो मैंने लिख लिया by aneris capital by aneris capital और aneris capital में debit में मैंने दिखा दिया 10,000 और ये किसको दे रहा है ये पार्षवी को दे रहा है तो तो पार्षवी is capital कल का वीडियो देखना उसमें मैंने ये entry भी लिखवाई है पार्षवी debit होगी sorry पार्षवी जो है मैंने पार्श्वी के अकाउंट में दिखाना था ये जो 30,000 रुपीज मुझे दिखाने है क्योंकि सेक्रिफाइस कौन कर रहा है सेक्रिफाइस को पार्श्वी कर रही है तो पार्श्वी को मिलना चाहिए तो पार्श्वी के अकाउंट में क्रेडिट में आएंगे वो कौन दे रहा है, 20,000 दे रहा है हैंसी, 20,000 दे रहा है हैंसी, और 10,000 रुपए कौन दे रही है, आनेरी दे रही है, तो मैंने 10,000 के सामने लिख लिया, आनेरी, और इधर देखो, आनेरी के डेबिट में 10,000 के सामने क्या लिख लिया पार्शे, अब बाकी के 20,000 किस ने दि तो ये मैंने दिखा दिये हैंसी और हैंसी के capital account में मैं 20,000 नहीं दिखा रहा हूँ ये खास-खास important point है जो मैं next इसके बाद समझा रहा हूँ हैंसी के capital account के जगे current account में मैंने 20,000 दिखा दिये और word लिख लिख लिया ये पैसे 20,000 ये किसको दे रहा है पार्शवी को दे रहा है तो यहां मैंने word दिखा दिया पार्शवी is capital और यहां जो मैं दिखा हूँगा हैंसी is current account अब आपका question होगा sir current account क्यों use किया हम आएंगे उस पे मैं आपके question को थोड़ा suspense में रख रहा हूँ ये पहले entry को समझो नहीं तो कल का वीडियो देखना आप observe करो goodwill 90,000 है और पार्शवी ने sacrifice किये 3 by 9 मतलब 30,000 पार्शवी को मिलना चाहिए जिसमें से 20,000 तो हैंसी देगा 10,000 कौन देगा 10,000 आनेरी देगी तो ये देखो 20,000 हैंसी दे रहा है 10,000 आनेरी मतलब इसके account में credit में जा रहा है और जो credit हुआ उसमें से 10,000 मैंने आनेरी को debit किया और 20,000 हैंसी को debit किया अब आपका doubt रहा कि आनेरी को तो हमने capital account में debit किया जबकि हैंसी को हमने current account में क्यों debit किया लास्ट में उसके बारे में explanation आ जाएगी लास्ट transaction पोटो देखो क्या लिखा है Parsley और आनेरी भी अपनी capital new firm में new ratio में रखना चाहती है कौन से ratio में? new ratio अब इनका new ratio क्या है? 3 ratio, 4 ratio, 2 बट उसके लिए क्या का है? by taking hansi's capital as base hansi की capital को base लेना है अब important point कौन सी है? hansi की capital देखो कितनी जी? 40,000 उसको क्या लेना है? base लेना है तो 40,000 यह कल के working में भी मैंने समझाया था hansi के कितने हिस्से है? 2 तो उसके capital 40,000 है तो second partner आपका कौन है? आनेरी, आनेरी के capital कितनी होनी चाहिए? 80,000 होनी चाहिए और पहला partner है partial partial के capital कितनी होनी चाहिए? 60 कल की working देख लेना क्योंकि इसको हमने base लिया अब question mind में आपके RISR हमने current account का use क्यों किया? अगर ये 20,000 मैंने यहां लिख लिए होते हैं यहां पर जान रखना capital account में अगर मैं हैंसी के capital account में debit करता तो जब closing होता ना क्या होता? यहां का total होता 40 उसमें से 20 माइनस होते तो उसकी closing capital कितनी बच जाती? 20,000 बच दी जबकि हमें उसकी closing capital कितनी लानी है? 40,000 और इस बात के बारे मुनोंने लिखा भी है, देखो clear लिखा हुआ है for this purpose, necessary adjustment should be made in partners current account उसके लिए जो भी adjustment करनी है आपको कहां पर करनी है आपको partners के current account में जाके adjustment करनी है that means current account question में है नहीं आतक जितने भी some मैंने करवा है जिसमें हमने current account बनाया आपको याद होगा current account हमेशा live duty site पे मिला रहता है दिया होता है, तो हम current account बनाते है और ऐसे current account में capital account में कुछ भी नहीं आता है सिर्फ और सिर्फ कौन से transaction आते है खाली capital आता है बाकि सारे transaction general reserve, goodwill, सब का सब हम कहां दिखाते है current account बड़ ये वो current account नहीं है इसमें हमें last में बिल्कुल last में current account का use करना है कि अगर उनकी capital कम जादा हो रही है तो उसको current account में ले ले लो अब सबसे पहले आपको क्या करना है देखो सारी adjustment complete होगे पहले तो मैं revaluation account close कर रहा हूँ last adjustment की अभी थोरी queries बाकि आता है सबसे पहले revaluation में कुछ नहीं आएगा तो मैं revaluation close कर था हूँ debit size का total मुझे दिखाया गया है मैं कर रहा हूँ तो 11,900 आ रहा है यहाँ भी 11,900 लिखा 2, sorry, buy कहां जाएगा यह loss हुआ यह चला जाएगा partners capital account यह loss है कहां जाएगा partners capital account और यह loss आ रहा है 6,300 का इस loss को किसमे बाटा जाएगा partially और आने ली में old ratio में और old ratio इनका है 2 ratio 1 तो 4,200 और 2,100 यह इनका loss आ रहा है तो मैंने capital account में debit side में दिखा दिया और word क्या use क्या revaluation 4,200 और 2,100 मैंने partners capital account में debit side पे दिखा दिया और word use क्या revaluation अब मैं second important account close करने जा रहा हूँ खास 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 जांसे देखना अभी तख हमें कुछ भी information यह last वाली नहीं होती थी अब हमें ऐसा का है कि हमें जो partner है उनकी capital को भी adjust करना है मतलर यहां पर यहां पर जब आप उनका balance निकालोगे टू balance carry forward करोगे तो पता है उनका capital का balance कितना आना चाहिए new ratio में आना चाहिए अब new ratio के लिए मैंने working करके रखी है new ratio के एसाथ से हैंसी की capital होनी चाहिए 40,000 क्योंकि उसके दो इससे है दो इससे की 40,000 तो चार इससों के लिए इसकी capital होनी चाहिए 80,000 और इसकी capital होनी चाहिए 60,000 यह इनकी capital होनी चाहिए अगर कम है या ज़्यादा है तो उसको आप adjust कहां से करोगे current account से अब सबसे पहले कैसे होगा देखो पहले में हैंसी की बात अच्छे कर दो हैंसी की हैंसी की capital है वो 40,000 क्रेडिट किया रेविट पे तो मैंने कुछ रखाई ने तो यहाँ पर इसकी हैंसी का तो account से अट हो गया आपको याद होगा हैंसी के मैंने current account क्यों use किया अगर मैं यह 20,000 यहां लिखता अगर मैं 20,000 यहां लिखता तो confusion create होता और हमें कहा है कि आपको जो भी कुछ adjust करना है वो किसमें करना है current account में तो मैंने 20 current में डाल दी अब मैं आगे बढ़ता हूँ second partner सबसे पहले मैं पार्श्वी को ले लेता हूँ चलो पार्श्वी का total करके देखते कितना आ रहा है देखो आपके सामने मैं कर रहा हूँ credit side में 91,000 capital है फिर 9,800 आया और उसके बाद 30,000 जो है दूसरा 30,000 अगर मैं total इसका लिखूं इसका total अगर मैं लिख रहा हूँ मैं लिख नहीं रहा हूँ फिलाल calculator पर दिखा रहा हूँ one leg 30,800 डेविट में देखे माइनस करें तो माइनस में आ रहा है one leg मेरे पास जो difference आ रहा है वो one leg 7,000 आ रहा है मतलब इसकी capital यहाँ one leg 7,000 होनी चाहिए बड़ मुझे कितनी रखनी है मुझे सिर्फ 60 रखनी है कितने extra है 47,000 यहाँ पर extra है कितने 47,000 आप difference निकालके भी देखोगे न तो 47,000 यह जो 47,000 है आपका कहां लिखा जाएगा एक्जस किया जाएगा current डखोँ इसका यह जो 47,000 है हमने total किया total आया है one leg 30,800 total आया है total credit का भी बड़ा हो सकता है debit का भी बड़ा हो सकता है one leg 30,800 difference निकालो 47,000 जो difference आएगा कहां जाएगा current अकाउंट और वो current अकाउंट से यहाँ shift होगा किसका है पार्श्वी का पार्श्वी का 47,000 कहां से आया है यह capital अकाउंट से तो word यहाँ लिखेंगे capital अकाउंट इसकी entry कैसी होगी current account debit to capital account इसका मतलब जितना भी एक्स्ट्रा पैसा था पार्श्वी के 47,000 एक्स्ट्रा थे हमने उसके current अकाउंट में डाल दू अब बात करते हैं आनेरी की आनेरी को कितनी capital की जरुबत पड़ेगी 80,000 80,000 आप देखो इसका credit side का total ज्यादा आएगा total मैंने यहाँ फसका लिखा 1,930,800 अब मैं पार्श्वी आनेरी की बात कर रहा हूँ आनेरी का debit side का total करूँ 7,000, 10,000, 2100 और 80,000 इसका debit side का total आ रहा है 99,100 और credit में देखो credit में आप देखो के 84,000-4900-8400 तो भी 1800,800 का difference आ रहा है आनेरी का यह 1800 का difference है क्योंकि जिस side का total बड़ा होगा total आया था 99,100 इस साल 1800 का difference है word क्या लिखा जाएगा current account, word क्या लिखा जाएगा current account, 1800 current account में यहाँ पर credit है मतब current account में आपको आनेरी के debit side दिखाना पड़ेगा current account में आपको आनेरी के debit में दिखाना पड़ेगा word क्या जाएगा, word आएगा capital account अब capital account मेरा close हो गया हैंसी का तो पहले ही मैंने close कर लिया अब मैं close करने जा रहा हूँ current account देखो current account की बात तर वो तो easy है यहाँ पर 47,000 total है debit में कुछ भी नहीं है तो यहाँ आजाएगा to balance carry forward कितना balance है 47,000 और आपको पता यहाँ का balance life decide जाता है बट पहले यह capital का balance में transfer कर लो अब इनकी capital देखो तीनों की partial, annary, hansi इनकी capital जो यह balance हम हर बार transfer करते है इसकी 60,000 second partner की 80,000 और hansi की 40,000 यह इनकी मैंने capital लिखा दे अब मैं जब current account में आऊंगा तो आप check करो current account में स्रिफ पार्षवी का यहाँ पर balance आ रहा है तो यहाँ मैंने दिखा दिया current account बट यह current account किसका है पार्षवी का जो कितना balance दिखा रहा है 47,000 बट अगर हम बात कर रहा है आनेरी की तो आप check करो आनेरी का debit side का balance आ रहा है 1800 और हेंसे का debit side का balance आ रहा है 20,000 तो यहाँ पर आ जाएगा buy balance carry forward इसका balance आनेरी का लिखने वाले हैं 1800 और हेंसे का लिखने वाले हैं 20,000 और यहाँ अगर difference आता है तो वो asset side ले ले लेते है asset side मैं दिखा देता हो current account एसेट साइड में दिखा दिया current account किसका current account यहाँ पर आया है एक Anerika और एक Hensi का आनेरी का कितना current account यहाँ पर आया है 1800 Hensi का कितना है 20000 यह मैंने इनके current account में डाल दिया complete हो गया अब हमें last cash account को close करना है cash account देखो 56,000 था 40 ओर भी आ गया तो cash में balance आपका आजाएगा 96,000 As usual transfer करेंगे by balance 96,000 और ये जो cash का account है इसका balance यहाँ पर balance sheet में asset side आजाएगा cash 96,000 सारे transaction complete होगे balance sheet का total करो जैसे balance sheet का total करोगे आप देखोगे balance sheet का total आ रहा है 3,20,800 balance sheet का आपने book में देखा होगा 3,20,800 यहाँ भी total आएगा और इस side वे आपका total आजाएगा 3,20,800 और आपकी balance sheet टेली हो जाएगी important sum है दो बार करने जैसा है आपका आज होमग क्या है इसी sum को 2 से 3 बार आप करके देखना और यही same textbook में भी illustration में भी SI दिया हुए exercise में भी SI दिया हुए illustration से और exercise से खास sum यह practice करना most important sum है students confused होते हैं थोड़ा बढ़ एक दो बार अगर ध्यान से देखोगे तो आपको आ जाएगा no doubt मैंने current account इसमें बनाया बर question में liability side current account नहीं था जब liability side current account होता है न तो हम capital account बनाते ही नहीं है या सारे की सारी adjustment current account में कर देते हैं यह current account कहां create हुआ था बिलकुल last step में question में last में दिया था liability side नहीं दिया गया था यह बिलकुल अलग से आपको दिया गया था कि जो भी इनकी capital कम हो रही है वो कहां से एक्जस कर दी है current account से उसको खास द्यान लखना हैंसी के खास new point द्यान लखना हैंसी 40,000 capital लाया था अगर goodwill के 20,000 में उसके capital में डालता तो उसकी capital यहां खाली 20,000 रह जा जबकि उसकी capital 40,000 को बेज रखकर बाकी के partner ने अपनी capital को एक्जस किया तो हमने वो 20,000 capital में नहीं डाले कहां डाल दिये current account में डाल दिये यह छोटी-छोटी चीजों को ध्यान लखना ऐसे तो यह tax book में illustration भी किया हुआ है आप उससे भी match करना आपको idea आजाएगी फिर भी अगर कहीं confusion लग रहा है तो आप call करके कोई भी doubt हो personally पूछना हो पूछ सकते हो नहीं समझ में आ रहा है दो बार चार बार जितनी बार भी आपको पूछना हो आप पूछ सकते हो बट जितने भी concept करो अच्छी तरह से practice करना ताकि अच्छी तरह से आपका complete हो जाए बाकि हम next video में इसके बाद बार illustration करेंगे तब तक ये illustration है exercise का sum है और illustration का sum है जो भी इससे related sum लगे आप 2-3 बार कर लेना बाकि हम next video में discuss करेंगे ओके बाई